Hello students, welcome to VAYU LEARNING। आज हम पढ़ने वाले हैं Cilia और Flagella। तो Cilia क्या होते हैं, हम इनको बोलते हैं hair like outgrowths of the Cell Membrane, यानी हमारी जो Cell Membrane होती है उससे कुछ हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो निकलते हैं। ओके, उनको हम बोलते हैं Cilia और Flagella। तो बात हम पहले करते हैं Cilia की। देखो Cilia जो है ये सिर्फ और सिर्फ यूकैरियोट्स में ही प्रेजेंट होता है, ठीक है, सिर्फ यूकैरियोट्स में। यहाँ हम जो बात कर रहे हैं किसकी बात कर रहे हैं हम, पैरामीशियम। ये जो हम देख रहे हैं क्या है, ये पैरामीशियम है, ठीक है। तो पैरामीशियम में हम ये देख रहे हैं, इसमें हम क्या देख रहे हैं, ये बहुत ही छोटे-छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो हैं, स्मॉलर स्ट्रक्चर बहुत सारे हैं, ठीक है। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है ये प्रेजेंट है यहाँ पर और इससे ये निकले हुए हैं, ठीक है। तो इसको हम बोल रहे हैं Cilia। तो ये क्या है, स्मॉल स्ट्रक्चर्स हैं, छोटे-छोटे होते हैं। कैसे काम करते हैं, वर्क लाइक ओर्स। हमारी जो नाव होती है उसमें जो दो हम डंडे यूज़ करते हैं जिससे नाव जो है वो चलती है, आगे बढ़ती है, ठीक है। वैसे ये Cilia जो है ये भी काम करते हैं, यानी ये ओर्स की तरह काम करेंगे तो क्या होगा, मूवमेंट होगा, सेल मूव करेगा, सराउंडिंग फ्लूइड जो होता है वो मूव करता है, ये इनका काम होता है, मूवमेंट में हेल्प कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं Flagella की। Flagella जो है वो प्रोकैरियोट्स में भी होता है, Flagella जो है वो यूकैरियोट्स में भी होता है। बट यहाँ पर हम जो Flagella देख रहे हैं ये किसका Flagella है, ये यूकैरियोट्स का Flagella है। ये जो लंबा सा एक लंबा सा स्ट्रक्चर निकला हुआ है ना, इसको हम बोल रहे हैं Flagella। तो ये यूकैरियोटिक Flagella यानी ये यूग्लीना है, ठीक है, ये यूग्लीना है। अब हम इसको क्या फ़र्क है Flagella और Cilia में, Flagella बड़ा होता है, लॉन्गर होता है, और ये भी क्या करता है, सेल का मूवमेंट करवाता है। अगर हम Prokaryotic Flagella की बात करें तो उसका स्ट्रक्चर यूकैरियोट के Flagella से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, दोनों के स्ट्रक्चर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। अब हम आगे पढ़ते हैं इनके अंदर। अब Cilia Flagella की बात करें तो यहाँ पर ये मर्ज किससे होते हैं, सेंट्रियोल लाइक स्ट्रक्चर। सीलियम यानी एक, फ्लैजिलम मतलब एक, ठीक है। ऐसे बहुत सारे तो मतलब Cilia, बहुत सारे तो Flagella, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, बहुत cilium flagellum emerge from centriole like structure, जिसको हम बोलते हैं बेजल बॉडीज। तो जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं ये जो है ये बेजल बॉडी है, सेंट्रियोल लाइक स्ट्रक्चर है, इससे जो है ये निकलते हैं। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, उसके बाद बोल रहे हैं their coiled core axoneme possesses a number of microtubules running parallel to the long axis. यहाँ पर देखो ये बहुत सारे ऐसे ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर हैं, इसको हम बोल रहे हैं एक्सोनीम, यानी इसका जो कोर होता है इसको हम एक्सोनीम बोलते हैं। इसके अंदर क्या देख रहे हैं हम, इस तरह का माइक्रोट्यूब्यूल्स का अरेंजमेंट देख रहे हैं। और ये जो नीला वाला है हमने पढ़ा, ये क्या है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है। तो हम ये जो अरेंजमेंट है इस माइक्रोट्यूब्यूल्स का, हम इसको समझते हैं ये किस तरह से अरेंज है। तो यहाँ पर हम एक एक करके पहले बात करते हैं। सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं कि ये जो एक्सोनीम है इसमें नाइन डबलेट्स हैं पेरिफेरल साइड पे, इसके माइक्रोट्यूब्यूल्स के। तो ये जो है ये अल्फ़ा और ये जो है ये बीटा ट्यूब्यूल, ठीक है। तो इस तरह से ये माइक्रोट्यूब्यूल का डबलेट हमें देखने को मिल रहा है। कितने हैं टोटल? टोटल नाइन है। और डबल हम कर लें क्योंकि ये पेयर फॉर्म में है तो डबल कर लें तो कितने हो जाएंगे? नौ नौ अट्ठारह हो गए। ओके, पहली चीज़ तो हमने ये देखी। दूसरा क्या बोल रहे हैं, पेरिफेरी साइड पे, बाहर साइड पे कितने हैं? नौ हैं। ओके, नाइन डबलेट्स हमें माइक्रोट्यूब्यूल्स के देखने को मिल रहे हैं। और एक जो पेयर है वो सेंटर में प्रेजेंट है, ठीक है। ये वाला पेयर जो है ये सेंटर में प्रेजेंट है। तो इस तरह का अरेंजमेंट, यानी बाहर पेरिफेरी साइड पे नाइन है और अंदर साइड पे जो एक पेयर है वो क्या है, यानी अंदर जो है वो दो प्रेजेंट है। तो यानी नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट हो गया, ये नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट हो गया, ठीक है। और ऐसे हम देखें टोटल कितने हैं, नौ नौ अट्ठारह प्लस दो यानी ट्वेंटी हो गए। ओके, अब इसके बाद क्या बोल रहे हैं, जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स हैं ये भी कनेक्टेड हैं ब्रिजेस के थ्रू। यहाँ पर ये हम देख रहे हैं सेंटर में जो ट्यूब्यूल्स हैं ये ब्रिजेस के थ्रू कनेक्टेड हैं। उसके बाद and enclose by central sheath which is connected to one of the tubule of each peripheral doublet by radial spoke. यहाँ पर देखो ये सेंट्रल शीथ जो है इससे एनक्लोज है, इससे कवर है। और उसके बाद यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, ये रेडियल स्पोक से कनेक्टेड है। और ये जो रेडियल स्पोक है ये देखो ध्यान रखो, ये रेडियल स्पोक अल्फा वाला ट्यूब्यूल है ना, इससे ज्वाइन है। और ये टोटल कितने रेडियल स्पोक है, टोटल नाइन है। रेडियल स्पोक कितने, इसको हम ये बोल रहे हैं ना ग्रीन कलर का, ये जो है टोटल कितने, नाइन रेडियल स्पोक्स जो हैं वो प्रेजेंट हैं, ठीक है। The peripheral doublets are also interconnected by linkers. अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, ये पिंक कलर की जो लाइन है, यानी ये डबलेट किससे जुड़े हुए हैं आपस में, ये नाइन जो डबलेट्स हम देख रहे हैं ये किससे जुड़े हुए हैं, ये जुड़े हुए हैं लिंकर प्रोटीन जिसका नाम है नेक्सिन, ठीक है। इंटर कनेक्टेड ब्रिजेस हम बोल सकते हैं इसको। इंटर डबलेट ब्रिजेस जो है वो आपस में जुड़े हैं इस नेक्सिन प्रोटीन के थ्रू, और जो हम कह सकते हैं इस लिंकर प्रोटीन के थ्रू जो है वो जुड़े हुए हैं। ओके, एक तो चीज़ हमने ये देखी। और दूसरी चीज़ ये ब्लू कलर के स्ट्रक्चर जो हम देख रहे हैं इनको हम क्या बोल रहे हैं, डाइनिन आर्म्स। ये इनर डाइनिन आर्म है और ये आउटर डाइनिन आर्म है। ये क्या है, एक तरीके से एटीपेज एंजाइम है। एटीपेज एंजाइम है जो एटीपी को ब्रेक करके एनर्जी रिलीज करके Cilia और Flagella को प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिससे वो मूवमेंट शो कर सके। तो ये हमने क्या देखा कि किस तरह से माइक्रोट्यूब्यूल का अरेंजमेंट है, नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट, पेरिफेरी साइड में नाइन डबलेट्स है माइक्रोट्यूब्यूल्स के और अंदर जो है वो सेंट्रल में दो प्रेजेंट हैं, ठीक है। लिंकर प्रोटीन का नाम है नेक्सिन और डाइनिन आर्म्स प्रेजेंट है। ओके, और हमने क्या देखा, रेडियल स्पोक टोटल कितने हैं, नाइन है। और ये रेडियल स्पोक जो है ध्यान रखना अल्फा वाले ट्यूब्यूल से जुड़ा हुआ है, ये चीज़ हमने ध्यान रखनी है। तो ये हमने देखा आज Cilia और Flagella के बारे में। नेक्स्ट क्लास में हम सेंट्रियोल, सेंट्रोसोम और माइक्रोबॉडीज़ पढ़ेंगे।